अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, आज हम पढ़ेंगे terminating and non terminating decimal fraction के बारे में और इसके साथ साथ बेटा हम पढ़ेंगे repeating and non repeating decimals के हवाले से। तो फर्स्ट ऑफ ऑल स्टार्ट करते हैं टर्मिनेटिंग डेसिमल फ्रैक्शन। बेटा इसका जो मीनिंग है वो ये होता है कि अगर आपके पास कोई भी फ्रैक्शन है, रैशनल नंबर है, और आप उस फ्रैक्शन को जब सॉल्व करते हैं, यानी कि उस, उस जो उसका डिनोमिनेटर है उसको नोमिनेटर के साथ डिवाइड करते हैं तो आपके पास आंसर आता है। अगर आपका आंसर फिनाइट है, यानी कि फिक्स्ड आंसर आ रहा है, चंद डिजिट्स आते हैं, दो तीन चार, चंद डिजिट्स में आपके पास आंसर आ रहा है, तो वो आपके पास कहलाता है टर्मिनेटिंग डेसिमल फ्रैक्शन। अगर आपके पास आप डिवाइड करें फ्रैक्शन को और जो आंसर है बेटा वो भी फिक्स्ड ना आए, इनफिनाइट फिनाइट ना आए, बल्कि वो क्या आ जाए, इनफाइनाइट आए, यानी कि वो आंसर चलता रहे, ठीक है, तो उसे हम कहते हैं नॉन टर्मिनेटिंग डेसिमल फ्रैक्शन। इसकी जो डेफिनेशन है ये आपने यहाँ से तैयार करनी है। The decimal fraction in which the number of digits after the decimal point are finite, यानी अगर आप फ्रैक्शन को डिवाइड करते हैं, सोल्व करते हैं, तो पॉइंट के बाद आपके पास सिर्फ फिक्स्ड वैल्यूज़ आए, फिनाइट कहते हैं बेटा फिक्स, ठीक है। Converting a common fraction into the decimal fraction, the division process end, then it is called a terminal terminating decimal fraction. और बेटा इसी तरह से इसको आप आसानी से कन्वर्ट कर सकते हैं पी बाई क्यू की फॉर्म में, और ये आपके पास क्या होते हैं, रैशनल नंबर होते हैं। याद रखिएगा अगर आपके पास टर्मिनेटिंग डेसिमल फ्रैक्शन है तो वो आपके पास रैशनल नंबर होगी, और अगर बेटा आपके पास नॉन टर्मिनेटिंग डेसिमल फ्रैक्शन है, मीन्स कि आपके पास फ्रैक्शन थी, आपने उसे जब डिवाइड किया, सोल्व किया, सोल्व करने के बाद आपके पास जो पॉइंट के बाद, डेसिमल के बाद जो आंसर है वो फिनाइट नहीं आता, बल्कि वो आता है आपके पास इनफाइनाइट, वो चलता जा रहा है, तो वो क्या कराएगा आपके पास नॉन टर्मिनेटिंग डेसिमल फ्रैक्शन, और बेसिकली वो क्या है आपके पास इरेशनल नंबर में आ जाएगा, कंसिडर होगा। सेकंड थिंग आती है repeating and non repeating decimal fraction. बेटा अगर आपके पास कोई भी फ्रैक्शन है, ठीक है, और जब आप उसको सॉल्व करते हैं आपके जो आंसर है वो क्या होता है, रिपीट होता है बार बार, यानी कि let's suppose अगर आपने एक लेट करते हैं, आपने वन बाई थ्री किया है और आपके पास जो आंसर है वो आता है zero point three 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 three, it means कि आपके पास जो वैल्यू है पॉइंट के बाद, डेसिमल के बाद जो वैल्यू है वो रिपीट हो रही है बार बार, तो इस फ्रैक्शन को हम क्या कहते हैं, रिपीटिंग डेसिमल फ्रैक्शन।
The decimal fraction in which the number of digits after the decimal point are infinite or while converting a common fraction into the decimal fraction does not end and none of digit digits is being repeated, then it is called a non-terminating and non-repeating decimal fraction. ये बेटा आपके पास नॉन रिपीटिंग और नॉन टर्मिनेटिंग डेसिमल फ्रैक्शन की डेफिनेशन आ गई है। यानी इसमें आपको ये बताया जा रहा है कि अगर आपके पास जो फ्रैक्शन है आप उसको सॉल्व करते हैं, आपका आंसर जो है वो इन्फानाइट भी ना आए, फाइनाइट ना आए, ठीक है, डेसिमल के बाद जो वैल्यूज़ हैं वो चलती रहें और वो वैल्यूज़ रिपीट भी ना हो, नॉन रिपीटेड वैल्यूज़ हों, तो उसको हम क्या कहते हैं, नॉन टर्मिनेटिंग या फिर बेटा नॉन रिपीटिंग डेसिमल फ्रैक्शन। और अगर रिपीटिंग होगी तो वो आपके पास रैशनल नंबर में कंसिडर होगी, और अगर नॉन रिपीटिंग होगी तो वो आपके पास इरेशनल नंबर के अंदर कंसिडर होगी। याद रखिएगा, the decimals which are non-terminating and non-repeating are called irrational number। यानी वो डेसिमल्स बेटा इसमें जो आपके पास क्या है, नॉन टर्मिनेटिंग है और नॉन रिपीटिंग है, वो सब क्या कहलाएंगे, इरेशनल नंबर्स कहलाएंगे। जबकि जो टर्मिनेटिंग है और रिपीटिंग है ये आपके पास रैशनल नंबर में कंसिडर होंगे। होपफुली आपको सारा लेक्चर समझ में आया होगा। इसको अच्छे से प्रिपेयर कीजिएगा, इन तमाम डेफिनेशंस को याद कीजिएगा और इनके साथ बेटा एक एक एग्जांपल ज़रूर मेंशन कीजिएगा। Thank you.